हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक तो मारी यूट्यूब चैनल अश्मितास कॉर्णर आज मैं इस मट्टे का मही कोवर करूंगी यह मैंने कैसे पेंट कि अगर आपको देखना है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जागर की लिंक चेक कर सकते हैं आगे बढ़ते हैं यह जो कुलोट्स आते हैं उनके जो कार्डबोर के बॉक्सेस होते हैं उनका नॉर्मली मैंने एक कोन मना लिया है और यह मेरे कटन की रॉड एक्स्ट्रा थी मेरे पास तो मैंने यह यूज करने का सूचा है इसको मैंने इस मट्के में इंसर्ट करके देख लिया यह बिलूट नहीं हमारा यह कुण जो है इसमें अच्छे से फेट आ रहा है अब हमें इस रॉड को गर्म करके इस बॉटम पार्ट में होल करना है और एड़ेस्ट करना है इसी के सहारे यह कुण टिकेगा तो चलिए इसमें होल करते हैं मैंने होल कर लिया होल हमारा बिल्कुल ही पर्फेक्ट बना है यह इसमें एड़िस्ट हो जाएगा और बिल्कुल भी ही लेड़ेगा नहीं अब बारी आती है इस कोन के ओपर फैब्रिक पेस्ट करने की फैब्रिक लगाने के लिए मैंने अपनी ओल बेट शीट है उसके कु प्रीसिस को चिपकाऊंगी आप अगर चाहें तो इस पर जालर बगरा भी लगा सकते हैं आप मैंने ग्लू कन इसके किनारे किनारे आप लाई किया है और इसमें एड़िस्ट कर दिया है दबा दूंगी थोड़ा सा कि अच्छा से चिपक जाए इसमें लाइटनिंग करने के अगरी मैंने फोल्डर का यूस नहीं किया है और यह जहलर है इसको हम ऐसे करके फोल्ड कर लेंगे और इसके अंदर रख देंगे और यह गिरेना ही इसके लिए जो क्लोट्स सुखाने वाली क्लिप आती है वह इस रॉड में ऐसे फसा दीजिए और बिल्कुल भी यह गिरे कि मैंने करने पर रख दिया है अभी तो मैं यह आपको ऐसे ही रख के दिखा रही हूं किसी रूम कमें में कोवर करूंगी तो मैं आई यह सारी चीज आपको सजा के भी दिखाऊंगी यह लाइट आफ करके भी कितना सुन्दर लग रहा है और अगर आपने इस तरह के मटके को डेकोर नहीं किया है तो कोई बात नहीं आप किसी बॉटल में भी इसको ट्राइ कर सकते हैं यह दिखिए बॉटल का मैंने फ्लावर पॉट बनाया था इसमें मैंने रख के देखा यह भी मुझे बहुत प्यारा लग रहा है यह फ्लावर पॉट कैसे बना है आप लिंक च तो सच मानिए तो यह मुझे इसमें ज्यादा अच्छा लग रहा है और अगर आपको अच्छा लगे तो आप प्लीज कमेंट करके जरू बताइएगा लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए थैंक्स फोर वाचिंग माई वीडियो